मार्केट में मिलने वाली वो पनीर टिक्का वाली Garlic Bread तो I think हम सबने ट्राई की होगी। वैसे क्या अभी तक आपने ट्राई की है ना? मुझे बताना कमेंट सेक्शन में। और पनीर टिक्का वाली या प्लेन Garlic Bread, आपको दोनों में से कौन सी ज़्यादा पसंद है वो भी बताइएगा कमेंट सेक्शन में। तो आज मैं बना रही हूँ ये पनीर टिक्का वाली Garlic Bread, और वो भी एक जुगाड़ू तरीके से, जिसमें सिर्फ 15-20 मिनट का टाइम लगेगा। कोई आटा नहीं गूंथना है, कोई oven नहीं चाहिए, कढ़ाई में बनेगी और बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है ये। ज़रूर से ट्राई करिएगा इस रेसिपी को, आपको मज़ा आ जाएगा। तो आज के इस instant paneer tikka garlic bread को बनाने के लिए ना सबसे पहले हम पनीर टिक्का की मैरिनेशन तैयार कर लेंगे, जिसके लिए बोल में डालेंगे दो बड़े चम्मच जितना मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल। ये नहीं है तो आप इसकी जगह नॉर्मल रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हो, बट मस्टर्ड ऑयल में हल्की सी स्मोकी फ्लेवर रहता है जो पनीर टिक्का में अच्छा लगता है। अच्छा, साथ में अब इसमें जाएगा एक बड़ा चम्मच जितना कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इस लाल मिर्च को ना पहले तेल में मिक्स कर लेंगे ताकि ये अपना कलर रिलीज़ कर दे तेल में। और इसके बाद अब बाकी के मसाले ऐड कर लेंगे। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच जितना धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच नमक, नॉर्मल वाइट वाला नमक, और आधा छोटा चम्मच काला नमक भी डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच मैं डाल रही हूँ चाट मसाला चटपटे फ्लेवर के लिए। एक छोटा चम्मच जाएगा इसमें भुना हुआ जीरे का पाउडर, और आधा बड़ा चम्मच जितना मैं इसमें कसूरी मेथी ऐड कर रही हूँ। और साथ में आधा बड़ा चम्मच ही इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, मैंने कद्दूकस करके लिया है, आप पेस्ट ले सकते हो। और एक बड़ा चम्मच हम डाल देंगे नींबू का रस। और साथ में ना अब इसमें दो बड़े चम्मच जितनी मैं गाढ़ी सी दही ऐड कर रही हूँ। ये दही ऑलरेडी थिक गाढ़ी थी, इसीलिए मैंने डायरेक्ट ही दही ऐड कर ली है। अगर आपकी दही बहुत पतली है ना तो आप हंग कर्ड यूज़ करिएगा। तो बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब हमारी ये मैरिनेशन तैयार हो गई है। अब सबसे पहले इस मैरिनेशन में डाल देंगे पनीर। तो पनीर को मैंने इस तरीके के छोटे टुकड़ों में कट किया है। पनीर को ज़्यादा बड़े टुकड़ों में कट मत कीजिएगा। तो पनीर को पहले अच्छे से कोट कर लेंगे अपनी इस मैरिनेशन में। अच्छा, साथ ही में थोड़ी सी सब्जियां भी डाल देंगे पनीर टिक्का में, जिसके लिए मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी शिमला मिर्च छोटे टुकड़ों में कटी हुई, और साथ ही में थोड़े छोटे टुकड़ों में कटा हुआ प्याज डाल देंगे। मैं सिर्फ ये तीन चीज़ें ही यूज़ कर रही हूँ, आप अपनी मनपसंद चाहो तो इसमें टमाटर डाल सकते हो, लाल पीली शिमला मिर्च डालनी है तो वो भी डल जाएगी। तो बस इन सारी चीज़ों को अच्छे से मैरिनेट करके ना इसे बस दस मिनट के लिए एक साइड पर रख देंगे। और इतनी देर में हम अपनी Garlic Bread के लिए ना होम मेड गार्लिक बटर बनाएंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पर ये तकरीबन पचास ग्राम जितना लिया है अमूल सॉल्टेड बटर। आपके पास अगर अनसॉल्टेड बटर है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। अच्छा, गार्लिक बटर बना रहे हैं तो एक बड़ा चम्मच जितना मैं इसमें कद्दूकस किया हुआ गार्लिक ऐड कर रही हूँ, और साथ में इसमें आधा छोटा चम्मच डाल देंगे ऑरिगेनो, आधा छोटा चम्मच रेड चिली फ्लेक्स। नमक मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैंने सॉल्टेड बटर यूज़ किया है। अच्छा, इन सारी चीज़ों को ना अब हम मेल्ट कर लेंगे। चाहो तो आप पैन में डाल के इसे मेल्ट कर सकते हो, मैं माइक्रोवेव कर रही हूँ इसे। तो इसे मेल्ट करने के बाद अब एंड में ना मैं इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी ऐड कर रही हूँ, और इसे मिक्स करने के बाद अब हमारा ये होममेड गार्लिक बटर तैयार हो गया है। तो इस बटर को एक साइड पर रख देंगे।
और इसके बाद अब हम चलेंगे अपनी इस मैरिनेटेड पनीर की तरफ। तो इसे रखे हुए तकरीबन 10-15 मिनट हो गए थे। अब हम इसे एक बार पका लेंगे। और इसे पकाने के लिए मैंने लिया है ये तवा। आप इसमें वैसे नॉर्मल वाला तवा भी ले सकते हो, बट नॉन स्टिक मैं ज़्यादा प्रेफर करूँगी ताकि इसके ऊपर ये चिपके नहीं। थोड़ा सा ऑयल डाल के गर्म कर लेंगे। बहुत ज़्यादा ऑयल मत डालिएगा क्योंकि ऑलरेडी मैरिनेशन में भी ऑयल डाला था हमने। और इसके बाद अब इसमें रख देंगे अपने ये पनीर के पीसेस और साथ ही में सब्जियाँ भी रख देंगे, ये प्याज और शिमला मिर्च। और इसे ना अब हम लो मीडियम फ्लेम के ऊपर हल्का हल्का सा अलटते पलटते हुए पका लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं पकाऊंगी मैं, बस हल्का सा ही ग्रिल कर रही हूँ जब तक इसके ऊपर हल्के हल्के से स्पॉट्स आ जाएंगे। आप वैसे चाहो तो इस पनीर टिक्का को पैन में भी पका सकते हो, बट बहुत ज़्यादा मत पकाइएगा। तो थोड़ी देर तक पकाने के बाद अब आप देख रहे हो कि कितना अच्छा सा कलर आ गया है इसके ऊपर। तो बस हमें इसे इतना ही पकाना है और सब्जियां भी इसमें हल्की सी क्रंची ही रहेंगी, वो ज़्यादा अच्छी लगती हैं। तो इसी के साथ हमारा ये घर पर बना हुआ पनीर टिक्का बनकर तैयार हो गया है। है ना बहुत ही आसान इसे बनाना और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। तो चलिए अब हम इसे एक साइड पर रखेंगे और अब हम चलेंगे अपनी Garlic Bread बनाने के प्रोसेस में। तो Garlic Bread को ना मैं आज आपको कढ़ाई में बनाकर दिखा रही हूँ। तो इसके लिए बस आपको कोई भी मोटे तले की कढ़ाई ले लेनी है और इसमें नमक डाल देंगे। ये नॉर्मल वाइट वाला नमक है। फिर एक स्टैंड रख दो, नहीं है तो किसी भी प्लेट को उल्टा करके रख सकते हो और इसे ऊपर से ढक देंगे। मीडियम फ्लेम के ऊपर इस कढ़ाई को 10 मिनट तक गर्म हो जाने देंगे। और इस Garlic Bread को बनाने के लिए मोल्ड को तैयार कर लेंगे। और मोल्ड के लिए भी ना मैंने नॉर्मल रेगुलर स्टील की प्लेट ली है जिसमें हम रूटीन में खाना खाते हैं। इस स्टील की प्लेट को हमें बस ऑयल से ग्रीस कर लेना है और फिर मैं इसमें बटर पेपर लगा के इसे ग्रीस करूँगी। स्टील की प्लेट की जगह आप चाहो तो कोई एल्यूमिनियम की प्लेट या ट्रे हो तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो हमारा ये मोल्ड भी तैयार हो गया है। इसके बाद अब हम बनाएंगे अपना इंस्टेंट वाला Paneer tikka Garlic Bread, जिसके लिए हमें लेना है ये पिज़्ज़ा बेस। अब आप में से काफ़ी लोग हैरान हो गए होंगे कि पिज़्ज़ा बेस से Garlic Bread, जी हाँ, अब बनाइए और बहुत ज़्यादा यमी बनेगी ये। तो करना क्या है कि एक पिज़्ज़ा बेस लेना है। ये नॉर्मल रेडीमेड पिज़्ज़ा बेस है जो मार्केट में बहुत ईजीली अवेलेबल है। तो सबसे पहले इस पिज़्ज़ा बेस को ना हमें सेंटर से इस तरह से कट कर लेना है। तो सेंटर से इसको कट करते जाएंगे, इसके दो स्लाइसेस बना लेंगे। तो बस इस तरह से इसे दो पार्ट्स में डिवाइड कर लिया मैंने। अब हम इसका ये जो लोअर वाला यानी कि बेस पार्ट है ना, इसे हम सबसे पहले रख लेंगे अपनी इस ग्रीस की हुई प्लेट में। और इसके ऊपर अब हम सबसे पहले लगाएंगे थोड़ी सी मेयोनीज़। मैं नॉर्मल रेगुलर मेयोनीज़ यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास चीज़ सॉस है ना तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, वो और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। या फिर आप इस चीज़ सॉस को घर पर भी बना सकते हैं। रेसिपी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से चेक करके चीज़ सॉस बना लीजिएगा। बट मैंने मेयोनीज़ ही लगा दी है और इसके ऊपर अब मैं डाल रही हूँ अपना ये पनीर टिक्का जो हमने अभी बना कर रखा है। घर पर बना रहे हैं तो क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। मार्केट वाली Garlic Bread में ना मुझे लगता है कि बहुत कम स्टफिंग होती है। वैसे मुझे तो ज़्यादा स्टफिंग वाली चीज़ें पसंद हैं। आपको कैसी पसंद है अपनी Garlic Bread, मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में।
तो बस इस तरह से ये काफ़ी सारी स्टफिंग रखने के बाद अब इसके ऊपर जाएगा बहुत सारा चीज़, बहुत सारा मतलब काफ़ी सारा चीज़। और ये भी क्योंकि घर पर बना रहे हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लीजिए। तो काफ़ी सारा मैंने यहाँ पर ये पिज़्ज़ा चीज़ डाल दिया है और साथ में ना दो चीज़ स्लाइस भी रख रही हूँ मैं इसमें। मुझे अपनी Garlic Bread बहुत चीज़ी पसंद है। चीज़ स्लाइस ऑप्शनल है, आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो। और इसके बाद अब इसको ऊपर से कवर कर देंगे इसके टॉप पार्ट से, हल्का हल्का सा प्रेस करके थोड़ा सा लेवल कर लेंगे। और इसके ऊपर अब हम लगाएंगे अपना ये गार्लिक बटर। तो काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में ना पूरे पिज़्ज़ा के ऊपर हमें गार्लिक बटर को स्प्रेड कर देना है। वैसे आप चाहो तो अंदर भी गार्लिक बटर लगा सकते हो, जितना भी आपको गार्लिक का फ्लेवर पसंद है, बट मेरे हिसाब से इतना गार्लिक ठीक है। तो बस इसे लगाने के बाद अब हमारा ये पिज़्ज़ा यानी कि Garlic Bread तैयार हो गई है oven में, यानी कि कढ़ाई में जाने के लिए। तो इसके लिए अब ये जो कढ़ाई हमने गर्म होने के लिए रखी थी ना, अब ये भी काफ़ी अच्छे से गर्म हो गई है। तो केयरफुली इस मोल्ड को इसमें रख देना है और इसे ऊपर से ढक के अब हम अपनी इस Garlic Bread को बेक करेंगे लो से मीडियम फ्लेम के ऊपर तकरीबन आठ से दस मिनट या तब तक जब तक कि चीज़ कम्प्लीटली मेल्ट हो जाएगा। और मुझे क्योंकि Garlic Bread थोड़ी क्रिस्पी पसंद है तो मैं हल्का सा ज़्यादा सेकती हूँ इसे, ताकि नीचे का जो बेस और साइड्स है ना ये थोड़ी क्रिस्पी हो जाएँ। और अगर आप इसे oven में बनाना चाहते हैं तब आपको इसको प्री हीटेड oven में एक सौ अस्सी डिग्री पर बेक करना है तकरीबन पाँच छः मिनट तक या तब तक जब तक कि चीज़ मेल्ट हो जाएगा। तो इसे रखे हुए मुझे पूरे नौ मिनट हुए हैं। वाओ, आप देख रहे हो कि चीज़ कितना अच्छे से इसमें ऊज़ आउट हो रहा है, बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो गया है। और नीचे की साइड से ये जो Garlic Bread है ना ये भी क्रिस्पी हो गई है, साइड से भी हल्का हल्का सा क्रिस्पीनेस आ गई है इसमें। तो बस इसी के साथ तैयार हो गई है आज की हमारी ये झटपट से बन जाने वाली जुगाड़ से बनी हुई Paneer tikka Garlic Bread. तो बस अब हम इसे स्लाइसेस में कट कर लेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है ये, बिल्कुल आपको ऐसा लगेगा जैसे वो मार्केट की वो महंगे महंगे रेस्टोरेंट्स की हम वो पी-, पनीर टिक्का वाली Garlic Bread खाते हैं ना, बिल्कुल सेम टू सेम फ्लेवर रहेगा और एकदम बनाने में भी आसान है ये। वाह, आप इसका ये चीज़ पुल देखो कितना यमी लग रहा है और इसके अंदर की सॉसेस देख रहे हो कैसे बाहर आ रही है ये चीज़ और मेयोनीज़, बहुत ज़्यादा यमी बनती है ये। और इनफैक्ट मुझे तो ये मार्केट वाली Garlic Bread से भी ज़्यादा अच्छी लगती है। तो आप भी ट्राई करो, मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करना और पिक्चर्स आप मेरे सारे इंस्टाग्राम पे शेयर कर सकते हो। और अगर मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए ताकि सारी नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच सकें।